हेलो एवरीवन, Rakesh yadav 7300+ book में percentage Chapter का ये दूसरा पार्ट है। इससे पहले जो है पहला पार्ट जिन लोगों ने नहीं देखा है वो Playlist में जाकर के पहला पार्ट देख सकते हैं। उसमें हम लोग जो 22 नंबर question तक हम उसमें solve कर चुके थे और इस सीरीज में हम सिर्फ important question को ही solve करेंगे। 24 नंबर question देखिए, पिछले पार्ट में मैंने कहा था कि लास्ट में कि इस क्वेश्चन को आप solve करिएगा और Next part में हम जो है इसको solve करेंगे। तो आइए देखते हैं इसको कैसे solve होगा। यदि ए का 30% बी के 0.25 के बराबर है और ये बराबर है सी के 1/5 के, तो कह रहा है ए बी और सी का तीनों का जो अनुपात है आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो देखिए कैसे करेंगे। ए का कह रहा है 30%, ए का 30% लिख दिया मैंने, ये बराबर किसके है, बी के 0.25 के बराबर है। ठीक, और ये बराबर है सी के 1/5, मतलब सी गुणे 1/5 इसके बराबर है। अब इसको solve करेंगे तो हो जाएगा ए का 30, ये बटा सौ लिख देंगे। ठीक है, percentage हटेगा तो बटा सौ हो जाएगा। ठीक, बी गुणे पच्चीस पॉइंट टू फाइव को हम पच्चीस बटे सौ लिख सकते हैं। ठीक है, और ये हो जाएगा सी बटे पाँच। अब देखिए नीचे जो 100 है इसको हटाना है तो क्या करिए, तीनों तरफ जो है आप 100 से मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए। तो इधर भी अगर 100 का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, यहाँ भी अगर आप 100 का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे और यहाँ भी 100 का, तो ये 100 से 100 कट जाएगा, 100 से 100 कट जाएगा और ये हो जाएगा 20। ठीक, अब देखिए थर्टी ए हो गया बराबर हो गया पच्चीस बी बराबर बीस सी। अब देखिए 5 से भी कट जाएगा, 6 ये 5 बार में और ये 4 बार में, तो ये हो गया छः ए बराबर पाँच बी बराबर चार सी। अब यहाँ पे हमको अनुपात निकालना है तो ए के जो अनुपात होगा ए के जगह पे वो हम क्या करेंगे, बी और सी का जो फैक्टर है इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच चौका ये 20 हो जाएगा। अब बी का जो है हम अनुपात लिखना है तो 6 और 4 का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये 24 हो जाएगा, और सी का अनुपात लिखना है तो क्या हो जाएगा छः पचे तीस। ठीक, अब देखिए 20, 24 और 30 यही होगा एक्चुअल में रेशियो ए और बी और सी का, लेकिन इसको और छोटा करना है तो 2 से डिवाइड कर दीजिए, तो दो दहम बीस हो जाएगा, दो ये बारह हो जाएगा और ये 15। तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा आपका दस अनुपाते बारह अनुपाते पंद्रह। तो डी यहाँ पे इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अनुपात को कैसे हम बदल सकते हैं इसको तीनों को, ये हम लोग जो है रेशियो प्रोपोर्शन में पढ़ेंगे कि कैसे जो है इसको solve करेंगे। बस यही सिंपल ही समझिए कि जो है कि ए के नीचे का अगर हमको अनुपात लिखना है तो बी और सी के जो फैक्टर है उसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख देंगे। ठीक, बी के नीचे का लिखना है तो ए और सी का लिख देंगे, ठीक, दोनों का मल्टीप्लाई करके, और सी के नीचे का जो रेशियो आपको लिखना है तो ए और बी के फैक्टर का मल्टीप्लिकेशन करके आप लिख देंगे। तो ये ही जो है ए और बी और सी का जो अनुपात होगा वो एक्चुअल में निकल के आ जाएगा। अब देखिए अगर इसको छोटा करना होगा तो और जो है डिवाइड करने लायक होगा तो आप डिवाइड करके इसको और छोटा में कर सकते हैं। Next question देखिए 25 नंबर question क्या कह रहा है कि पॉइंट वन का कितना प्रतिशत पॉइंट जीरो वन है, मतलब कह रहा है कि पॉइंट जीरो वन जो है वो पॉइंट वन का कितना परसेंट है। तो जाहिर सी बात देखिए जो है पॉइंट जो है एक अंक जो है लेफ्ट साइड में खिसक गया है, तो जाहिर सी बात है 10% ही इसका आंसर होगा। देखिए आप चाहें तो निकाल भी सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो वन को जीरो पॉइंट वन गुणे हंड्रेड करके आप जो है इसको percentage में करेंगे तो ये 10% इसकी वैल्यू आ जाएगी। ठीक, तो ये इसका सही जवाब है। जैसे मैं कहता हूँ अगर मान लीजिए हंड्रेड है, हंड्रेड में दस जो है, अगर दस कहें हंड्रेड का कितना प्रतिशत है तो दस प्रतिशत है। कैसे आया, हंड्रेड पॉइंट जीरो यहाँ पे दस पॉइंट रहता है, अगर दस परसेंट की वैल्यू निकालनी होती है तो एक पॉइंट यहाँ चला जाता है, ठीक है ना, लेफ्ट साइड में खसक जाएगा तो ये हो जाएगा, ये दस जो आएगा ये हंड्रेड का दस प्रतिशत वैल्यू होगी। इसी तरह देखिए पॉइंट जीरो वन में क्या करना है, कह रहा है कि पॉइंट वन का जो है कितना प्रतिशत है, तो पॉइंट वन का जो है एक पॉइंट यहाँ खिसक गया है तो पॉइंट जीरो वन हो गया, ठीक है, लेफ्ट साइड में जाने से पॉइंट जीरो वन हो गया और यही जो है इसकी दस प्रतिशत की वैल्यू है, ठीक है। तो आइए प्रैक्टिस से आपको आ जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर जो है उनके योग का पंद्रह प्रतिशत है। तो कह रहा है कि तो बड़ी संख्या तथा छोटी संख्या का अनुपात आपको ज्ञात करना है। देखिए कह रहा है कि दो संख्याओं का योग तो x प्लस वाई, ठीक है, संख्याओं के अंतर, ठीक है, संख्याओं का अंतर हो जाएगा x माइनस वाई। क्वेश्चन में कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर उनके योग का पंद्रह परसेंट है। अगर उनके योग का हम पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो ये पंद्रह प्रतिशत हो गया, इसका प्रतिशत जो है वो दोनों संख्याओं के अंतर के बराबर है। अब देखिए पंद्रह परसेंट को इसको सॉल्व कर लेंगे, एक्स प्लस वाई हो गया, पंद्रह परसेंट को लिख सकते हैं पंद्रह बटा सौ बराबर हो गया एक्स माइनस वाई, ठीक। अब पंद्रह काट सकते हैं, पाँच तीन पंद्रह और ये हो गया बीस, ठीक है। अब हो जाएगा इधर मल्टीप्लाई कर देंगे three x plus three y बराबर हो जाएगा twenty x minus twenty y, ठीक। अब इसको सॉल्व कर सकते हैं, तीन एक्स इधर चला आएगा तो हो जाएगा सेवनटीन एक्स, ये बीस इधर चला आएगा तो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री वाई, ठीक। तो यहाँ से वाई अपॉन एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी सत्रह बटे तेईस, वाई की वैल्यू सत्रह, एक्स की वैल्यू तेईस। कह क्या रहा है कि बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अनुपात निकालना है, ठीक है। तो बड़ी संख्या इसमें तेईस हो जाएगी, छोटी संख्या सत्रह हो जाएगी, तो अनुपात हो जाएगा आपका तेईस अनुपात सत्रह, तो सही जवाब हो जाएगा ए। ध्यान देना है आपको बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अनुपात पूछा है, तो अगर मान लीजिए कहीं सत्रह अनुपात तेईस आंसर लिखा हुआ है तो ये गलत आंसर हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन में वैसे दिया तो नहीं है, लेकिन ये यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आपको ध्यान देना है बड़ी संख्या अर्थात बड़ा जो अनुपात है वो पहले लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर का, कह रहा है कि पी क्यू से छः गुना बड़ा है, मतलब पी जो है क्यू से छः गुना बड़ा है। अगर क्यू की वैल्यू वन है तो पी की वैल्यू सिक्स है। कह रहा है कि तो क्यू जो है पी से कितना प्रतिशत छोटा है, क्यू जो है कितना छोटा है इससे, सबसे पहले तो है ये पाँच वैल्यू छोटा है, ठीक है। अगर पाँच वैल्यू छोटा है ये तो कह रहा है पी से कितना प्रतिशत छोटा है, तो कितना परसेंट छोटा है ये पाँच जो है पी का जो है कितना परसेंट हो जाएगा, तो five upon six into hundred, ये हो जाएगा दो से कट जाएगा ये पचास बार में, ये हो जाएगा दो सौ पचास बटे तीन। इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा आपका तिरासी सही एक बटे तीन प्रतिशत इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यदि ए का साठ प्रतिशत जो बराबर है बी के तीन बटे चार के, तो ए और बी का अनुपात ज्ञात करना है। तो ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। देखिए ए का साठ प्रतिशत लिखेंगे तो ए गुणे साठ बटे सौ लिख देंगे, बराबर है किसके, बी के तीन बटे चार के वैल्यू के, ठीक है। तीन से ये हो गया बीस बार में, ठीक है, बीस पच्चीस सौ, ये हो गया ए बटा पाँच बराबर बी बटे चार। तो ए अनुपात बी का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा पाँच अनुपात चार, ठीक है। तो ये सही हो गया आपका डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो गया, ठीक है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यदि बी माइनस ए का thirty percent B plus A के एट्टी परसेंट के बराबर हो तो ए और बी का अनुपात आपको ज्ञात करना है। तो इस तरह का क्वेश्चन मैं पहले करा चुका हूँ, तो इसको आप खुद से सॉल्व करिएगा, काफ़ी आसान है। देखिए बी माइनस ए का थर्टी परसेंट बराबर होगा बी प्लस ए के अट्ठारह प्रतिशत के, ठीक है। तो अब सीधा percentage से percentage कट जाएगा, ठीक है, छः तरीके अट्ठारह, छः पच्चीस तीस, और इसको आप जो है फर्दर सॉल्व कर लेंगे तो ए और बी का जो अनुपात है आपका निकल के आ जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, ये थोड़ा सा अलग है लेकिन है भी ये भी आसान, ठीक है। कह रहा है कि यदि ए का 120 प्रतिशत बी के 80 परसेंट के बराबर है तो B plus A upon B minus A का मान आपको ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए ए का 120 प्रतिशत बराबर है बी के 80 प्रतिशत के, ठीक। तो percentage से percentage घटा, जीरो से जीरो, चार दूना आठ, चार तीन बारह, ठीक है। तो थ्री ए बराबर हो गया टू बी, ए बटा बी बराबर हो जाएगा दो बटे तीन, ठीक है। तो ए का मान हो गया दो, बी का मान हो गया तीन, ठीक। यहाँ से ए का मान आपको पता चल गया, बी का मान पता चल गया। पूछा क्या है, बी प्लस ए बटा बी माइनस ए, तो B plus A upon B minus A की वैल्यू पूछा है, बी का मान आपको पता है तीन, तो ऊपर हो जाएगा थ्री प्लस टू, नीचे हो जाएगा थ्री माइनस वन, हो जाएगा फाइव अपॉन वन, तो वैल्यू आ गई आपकी फाइव, ठीक। तो सही जवाब हो जाएगा आपका ए, ए सही जवाब हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन क्या क्या है, यदि ए प्लस बी का बीस प्रतिशत बी प्लस बी का पचास प्रतिशत के बराबर है तो आपको ज्ञात करना है two A minus B, two A plus B. Same as it is जैसे थर्टी नाइन को नंबर का क्वेश्चन किए हैं उसी तरह से फोर्टी नंबर क्वेश्चन भी सेम इसी तरह से है, तो इसको भी आप खुद से सॉल्व करिएगा। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पैंतालीस सौ के पाँच बटे नौ के छत्तीस प्रतिशत का सत्ताईस परसेंट क्या होगा। तो जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे आप जो है फर्दर जो है लिखते जाइए तो आपका जो आंसर निकल जाएगा। कह रहा है कि पैंतालीस सौ के पाँच बटे नौ, ठीक है, उसका छत्तीस प्रतिशत, छत्तीस बटा सौ, उसका आपको सत्ताईस प्रतिशत। अब इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है, तो दो जीरो से दो जीरो ये कट गया, ठीक है, नौ चौका छत्तीस ये हो गया, चार से ये पच्चीस बार में, ठीक ठीक हो गया। अब उसके पाँच से ये हो जाएगा पाँच पच्चीस पच्चीस, अब आपका आंसर पाँच हो गया, यहाँ पे पाँच से कट जाएगा पाँच नौ पैंतालीस, ठीक। तो अब ट्वेंटी सेवन इंटू नाइन आपका आंसर जो है ये हो जाएगा। आप इसका मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, तो तीन हो गया, नौ दूना अट्ठारह और छः चौबीस, तो हो गया आपका दो सौ तिरालीस। तो सी यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक हज़ार के पच्चीस परसेंट के एक परसेंट का एक परसेंट कितना होगा। तो जिस तरह से फोर्टी सिक्स नंबर की है उसी तरह फोर्टी सेवन नंबर भी हो जाएगा।
एक हज़ार का पच्चीस प्रतिशत पच्चीस बटे सौ, उसका एक परसेंट एक बटे सौ, उसका एक परसेंट और एक बटे सौ, ठीक है। तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, पच्चीस चौका ये सौ हो गया, ठीक। अब देखिए ऊपर हो गया दस, एक जीरो से यहाँ से एक जीरो ये कट गया, वन अपॉन फोर्टी, ठीक है, ये आपका आंसर होगा। लेकिन आपको निकालना कैसे है, अब इसको भाग देने की ज़रूरत नहीं है। देखिए one upon four into ten लिख सकते हैं आप, वन अपान फोर को आप क्या लिख सकते हैं, पॉइंट टू फाइव, ठीक, पॉइंट टू फाइव लिख सकते हैं। अब पॉइंट टू फाइव में अगर अपॉन टेन है तो इस टेन को जो है हटाने के लिए आप क्या करेंगे, पॉइंट एक और पीछे कर देंगे, पॉइंट जीरो टू फाइव इसका आंसर हो जाएगा। तो ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आपको भाग देने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा स्मार्ट कैलकुलेशन करेंगे तो हो जाएगा ये। नेक्स्ट देखिए 52 नंबर क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए टाइप बदल जाता है। अभी तक हम लोगों ने जो क्वेश्चन किए हैं वो जनरली एक ही टाइप के थे, उसी के इर्द गिर्द जो है क्वेश्चन पूछे गए थे, उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस था, तो उस तरह के हमने क्वेश्चन किए। यहाँ से टाइप आपको बदला हुआ मिलेगा, ठीक है। तो 52 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यदि किसी संख्या के 80% में 80 जोड़ा जाता है तो प्राप्त परिणाम जो है संख्या के ही बराबर है, ठीक। कह रहा है तो संख्या क्या होगा। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि अगर कोई संख्या हमारे पास है और उसके 80% में से हम क्या करते हैं, 80 को जोड़ते हैं तो वही संख्या हमें फिर से मिल जाती है, ठीक है। तो वो संख्या हमको फाइंड करना है। तो सबसे पहले देखिए 80% को हमको फैक्टर में बदलना है। देखिए आसान जो मेथड है वही बता रहा हूँ। 80% को आप अगर फैक्टर में बदलते हैं तो वैल्यू हो जाएगी आपकी अस्सी बटा सौ, ठीक है। तो ये हो गया आपका चार बटे पाँच, ठीक है, चार बटे पाँच आ गया। मतलब अस्सी प्रतिशत को आप लोग जो है चार बटे पाँच लिख सकते हैं। ये देखिए ये जो स्टेप है इसको आप स्किप कर सकते हैं, बस आपको जो है अस्सी प्रतिशत को चार बटे पाँच जितना फास्ट आप कर लेंगे क्वेश्चन आपके लिए उतना आसान हो जाएगा। अब देखिए चार बटे पाँच में लिख सकते हैं। देखिए पाँच अगर कोई वैल्यू है, ठीक है, पाँच जो है तो चार उसका क्या है, अस्सी परसेंट हिस्सा है, लेकिन एक्चुअल में हमको पता नहीं है संख्या क्या है। तो हम क्या कर लेंगे, एक्चुअल जो संख्या है उसको फाइव एक्स मान लेंगे और इसका अस्सी प्रतिशत की जो वैल्यू है वो चार एक्स मान लेंगे, ठीक। हमको पता है जैसे मान लीजिए एक बटे चार लिखते हैं तो चार क्या है, अगर वो टोटल में हंड्रेड परसेंट है तो वो एक जो है उसका पच्चीस प्रतिशत है, ठीक। तो इसी तरह से हम क्या करेंगे, पाँच जो है हमारा हंड्रेड परसेंट है तो चार उसका क्या है, अस्सी प्रतिशत है, लेकिन एक्चुअल में संख्या पता नहीं है तो उसके साथ जो फैक्टर मल्टीप्लाई होगा वो एक्स का मल्टीप्लिकेशन करेंगे और वो यही एक्स की वैल्यू हम फाइंड कर लेंगे तो हमारा संख्या भी पता चल जाएगा। देखिए स्टेटमेंट में क्या कह रहा है, यदि किसी संख्या के अस्सी प्रतिशत में अस्सी जोड़ा जाता है, अगर वो संख्या मान लीजिए पाँच एक्स है और उसका अस्सी प्रतिशत जो है वो चार एक्स है, तो मतलब चार एक्स में हम अस्सी जोड़ देते हैं तो वही संख्या हमें मिल जाती है। तो संख्या हमें क्या थी, फाइव एक्स हमारे पास संख्या थी, वही संख्या हमें मिल जाती है, पाँच एक्स हो गया।
अब क्वेश्चन आपका हो गया यहाँ से। अब देखिए यहाँ पे x की वैल्यू आप फाइंड कर लेंगे कैसे, चार एक्स को इधर ले जाएंगे तो आपका हो जाएगा अस्सी बराबर five x minus four x जो बराबर हो जाएगा ये एक्स के, मतलब एक्स की वैल्यू आपकी आ गई अस्सी। अगर एक्स की वैल्यू अस्सी आ गई तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं फाइव एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, पाँच गुणे अस्सी, ठीक है, तो ये हो जाएगा चार सौ। तो आंसर आपका निकल गया सी, चार सौ, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन था इस तरह का, तो मैंने थोड़ा डिटेल में बता दिया। इस तरह का भी आगे और क्वेश्चन मिलेंगे आपको, तो आप उसको खुद से सॉल्व करिएगा, मैं दिखाता हूँ उसको ऐसे क्वेश्चन अगर मिलते हैं तो। 53 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है कि एक व्यक्ति अपनी आय का छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत खर्च करके बारह सौ जो है मासिक बचत करता है, तो उसका मासिक खर्च आपको ज्ञात करना है। सबसे पहले percentage में है तो इसको फैक्टर में बदलना है, ठीक है। फैक्टर में बदलेंगे तभी क्वेश्चन आपको आसानी से हो जाएगा। जितना फास्ट आप कैलकुलेशन करेंगे उतना जल्दी आपको क्वेश्चन हो जाएगा। दो सौ बटे तीन सौ, ठीक है। अब इसको डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा तो हो जाएगा दो बटे तीन, मतलब फैक्टर में बदलने पे आपका आंसर आ गया दो बटे तीन, मतलब छियासठ से दो बटे तीन को हम लिख सकते हैं दो बटे तीन। अब देखिए क्या है, कह रहा है कि एक्चुअल में हमें खर्च तो पता नहीं है, मतलब क्या है कि एक व्यक्ति अपनी आय का जो है इतना प्रतिशत जो है खर्च करके बारह सौ रुपये मासिक बचत करता है। अगर हम मान लेते हैं उसकी टोटल आय थ्री है, थ्री तो वो कितना खर्च करता है, दो हिस्सा उसका खर्च कर देता है। तो तीन जो है, तीन के साथ एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर हम x ले लेते हैं, ठीक है, और दो के साथ मल्टीप्लाइंग फैक्टर वही x हो जाएगा, ठीक। अब देखिए तीन एक्स अगर वो कमाता है तो दो एक्स जो है वो खर्च कर देता है। पूछ क्या रहा है कि खर्च करके बारह सौ रुपये उसका मासिक बचत होता है। अगर देखिए तीन एक्स कमाता है, दो एक्स खर्च कर देता है, तो बचा कितना उसके पास, एक्स बचा कि नहीं बचा, वन एक्स, जो भी आप कहें समझ लें। मतलब तीन रुपये अगर कमाता है, दो रुपया वो खर्च कर देता है, तो बचत कितने करता है, एक ही रुपये का तो करता है, और एक्स हमारे यहाँ मल्टीप्लाइंग फैक्टर है वो सबके साथ रहेगा। तो वन एक्स की वैल्यू जो है वो बारह सौ दिया हुआ है। यहाँ से हमें पता चल गया एक्स की जो वैल्यू है वो बारह सौ। अब एक्स की वैल्यू हमें बारह सौ पता चल गई, तो तीन एक्स और दो एक्स में क्या है हमें पता करना है उसका मासिक खर्च क्या है। तो खर्च की वैल्यू है दो एक्स, तो दो एक्स की वैल्यू हो जाएगी बारह दूना चौबीस, चौबीस सौ यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। तो बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54 नंबर का। देखिए यहाँ पे तीन क्वेश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। इन तीनों क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व करिएगा और जो है जो आंसर है आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं नेक्स्ट पार्ट में जो है इन तीनों क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा, यहीं से शुरुआत करूँगा, ठीक है। Thank you, all the best.